दोस्तों आज हम आज गए एंपेर वाई ग्रीप्स के सोरूम पर तो आज इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ एंपेर कंपनी के एलेक्ट्रिक स्कूटर के बारे में इसके फीचर्स इसका ओन रोड प्राइज आपको इस वीडियो में मिल जाएगा तो ओन रोड प्राइज आपको इस वीडियो के लास्ट में बता दूँगा तो सबसे पहले हम इसके features को लेकर बात कर लेते हैं तो सबसे पहले हम इसके front profile से start करते हैं इसके visor पर आपको chrome finish मिल जाती है जो की काफी जादा attractive लगती है इसमें आपको multi reflector halogen headlamp मिल जाती है with LED valve के साथ नीचे की side में आपको empire company का logo भी मिल जाता है तो के ठीक नीचे आपको number plate लगाने के लिए option भी मिल जाता है इसके side में आप देख सकते हो कुछ longer type के कुछ longer type के indicator मिल जाते हैं जिसमें आपको LED DRLs भी मिल जाती है daytime running के लिए इसके साथी नीचे की side में आपको chrome finish भी मिल जाती है जो की इसके look को काफी ज़्यादा attractive बनाती है नीचे की side चलते है इसमें आपको steel rim मिल जाती है 10 inches की जिसके अंदर आपको 10 inches के tire भी मिल जाते है त्यूलेस और इसमें आपको TBS company के tire मिल जाते है और इसमें आपको combi breaking system मिल जाता है और telescopic suspension भी मिल जाते है और यहाँ पे आपको electric का logo भी मिल जाता है suspension की बात करें तो इसमें आपको adjustable suspension मिल जाते है rear वाले जो की आप इनको adjust कर सकते हो अपने weight के इसाफ से जैसा की आप यहाँ पे देख सकते हो इसके meter console को लेकर तो इसमें आपको fully digital type का meter मिल जाता है जैसा की आप यहाँ पे देख सकते हो इसके नीचे आपको key point मिल जाता है यहाँ से आप boot space को open कर सकते हो lock unlock और on off भी कर सकते हो इसके handle bar पे आपको जो है low beam और high beam का switch मिलता है horn का switch यहाँ भी आपको मिल जाता है इसके साथ ही left and right turn का indicator का switch यहाँ भी आपको मिल जाता है यहाँ आपके kilometer की speed दर साता है यहाँ पे आपकी जो kilometer की reading और यहाँ पे आप किस mode में आप इसको चला रहे हो वो दिखाता है low मतलब 1 और high मतलब दो number जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पे आपकी जो battery की percentage है वो आपको यहाँ पे 100 होने लगती है speed को test कर लेते है low mode और high mode दोनो mode में इसकी जो speed है वो अलग-अलग से कितनी निकल के आती है तो मैंने इसकी जो speed को अभी जो है low mode में select करने के बाद इसकी जो speed कितनी आएगी तो जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने इसका जो mode है वो low कर रखा है और अभी मैंने इसका जो accelerator है वो दे दिया है accelerator मैंने full दे दिया है और full accelerator देने के बाद इसकी जो speed है वो 30 km 30 km परावर की speed आपको इसमें मिल जाती है जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हो इसका जो पईया है वो घूम रहा है अब इसकी speed को हम high mode में select कर लेते हैं high mode मतलब दो number जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो इसकी reading में तो high mode में select करने के बाद अब मैंने इसका जो accelerator है उसको दे दिया है accelerator को on करता जा रहा हूं मैं और full accelerator देने के बाद इसकी जो speed है वो 55, 55 km per hour की speed आपको इस scooty में मिल जाती है 4 से 5 गंटे चार्ज करने के बाद यह आपको 80 km का backup दे देता है दूसरी side में आपको जो है इसका man headlight का switch मिल जाता है जिसको on करने के बाद इसकी जो LED headlight है वो on हो जाती है यहाँ पे आपको self switch low mode, high mode switch यहाँ पे आपको braking system मिलता है और यहाँ पे आपको accelerator की grip मिल जाती है और इसके नीचे आपको key point मिल जाता है यहाँ से आप इसके boot space को भी open कर सकते हो और यहाँ पे आपको जो है एक hook भी दे रखा है सामान को लटकाने के लिए सबसे अच्छी बात यहाँ पे आपको mobile card charging port भी मिल जाता है यहाँ पे आप अपनी data cable को इसके अंदर लगा कर mobile को charge कर सकते हो इसके साथी इस open area में भी आप जो है पीछे की साइड में Magnus Pro का 3D में logo मिल जाता है Pro आपको sticker की form में मिलता है इसके नीचे की साइड में आपको aluminum के footrest मिल जाते हैं जो की काफी ज़्यादा quality के अच्छे हैं और काफी ज़्यादा unique भी लग रहे हैं अब बात करते हैं इसकी seat quality को लेकर तो इसमें आपको जो है brown color की leather की seat मिलती है इसमें आपकी जो cushioning है काफी ज़्यादा soft है काफी ज़्यादा mulayam है quality के इसाब से इसमें आपको जो है silver color का grab handle मिलता है पीछे की side से इसका जो look है वो काफी ज़्यादा attractive लगता है पीछे से बिर्कुल भी नहीं लगती है कि यह एक electric scooty है तो दोस्तो इसके नीचे की side में आपको reflector मिलता है number plate का भी option मिलता है कुछ tire की जो grip है वो इस step से नजर आती है इसमें आपको 1200 watt की motor मिलती है और इसके जो suspension है मैंने आपको बता दियते है जो की adjustable है वील के अंदर ही आपको electric motor मिल जाती है यहाँ पे जैसा कि आप देख सकते हो TBS company के tulis tire मिल जाते है side panel आपको कुछ step से मिल जाते है यहाँ पे आपको foot rest मिल जाता है इसके side पे आपको Magnus Pro का 3D में logo मिल जाता है सामान लटकाने के लिए यहाँ पे आपको hook मिल जाता है seat के ठीक right and side पे अब हम इसके boot space को open कर लेते हैं तो इसका जो boot space area है वो मैंने open कर लिया है यहाँ पे आपको एक अच्छा कासा boot space मिल जाता है इसके अंदर आपको एक LED light मिल जाती है जिसको आप MCB के द्वारा on off कर सकते हो यहाँ पे आपको एक MCB का switch भी दे रखा है जिससे आप on off कर सकते हो इस डबे के अंदर आपको मिल जाता है दो side mirror और यहाँ पे आपको एक catalog book भी मिल जाती है जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हो MPR Company के तरफ से यहाँ पे आपको एक first head kit मिल जाती है यहाँ पे आपको टूल किट भी मिल जाती है इस चोटे से pouch के अंदर boot space area के नीचे की side में देखते है तो यहाँ पे आपको एक छोटी सी key मिलती है इसमें आपको एक डखकन भी मिलता है इसको हटाने के बाद आपको जो है lithium iron की battery मिल जाती है जिसमें आपको तीन साल की warranty मिलती है MPR Company की तरफ से यह दोस्तों 4-5 गंटे में fully charge हो जाती है और एक बार fully charge होने के बाद यह जो है 70-80 km का backup दे देती है इस battery को आप आसानी से remove करके घर पे भी ले आ सकते हो घर पे भी आप इसको charge कर सकते हो इसके साथ आपको एक charger भी दिया जाता है company की तरफ से इसके charging cost को लेकर तो इसमें आपको 60 volt की lithium iron की battery मिलती है जो की 4-5 गंटे में fully charge हो जाती है और एक बार single charge करने के बाद यह आपको 70-80 km का mileage आराम से दे देती है fully charge होने के बाद अगर आप इसको सही से चलाते हो तो fully charge करने में जो खर्चा आता है वो लगबग 1.5-2 unit का आता है तो 15-20 उर्पे की बिजली अगर आप spend करते हो इसको fully charge करने के लिए तो तक्रीवन आपको 70-80 km का backup मिल जाता है दोस्तो आप जानते हो कि Indian government फिलाल में electric vehicle purchase करने पर subsidy देती है अगर आप Mpair की Magnus Pro purchase करते हो तो इस पे आपको 18,000 की 18,000 की subsidy मिल जाएगा तो अभी हम इसका जो on road price Kolkata का भाईया से पूछ लेते हैं वो सारी detail price के बारे में आपको दे देंगे तो चलिए दोस्तो आप जो देख रहे हैं यह Magnus Pro और इसका आपका price आएगा 1,6,000 Kolkata on road price आएगा आपका 88,000 lifetime का आपका tax हो जाएगा insurance होगा 5 साल का और warranty आएगा तीन साल का यह तीन साल का वारेंटी कंपणी के तरफ से देया जा रहा है अगर आप extended करना चाहते हैं तो एभी extended हो सकता है और दो साल का लिए extended हो जाएगा इसका आपका लगेगा 2400 तक आपका extended warranty का प्राइज लगता है और एक good news है स्विक में आप लेते हैं तो इसका उपर 1500 तक आपका discount हो जाएगा इसका जो motor है यह 1200 वार्ट का motor है और इसमें भी आपका तीन साल का वारेंटी आ रहा है और इसका बैटरी भी आपका वारेंटी हो जाएगा तीन साल का इसका single charge में आपको 80 प्लस आपका mileage मिल जाता है और इसमें आपका जो speed होगा ओँ आएगा 60 to 65 प्लस आएगा 60 to 65 तक आपका speed मिल जाएगा इसमें आपको मिलता है lithium iron बैटरी जो आपका चार्ज से 5 घंटा में full charge हो जाता है और जो charging का जो आपका unit लगता है एक full charge देने में ओ भी minimum डेर से 2 unit तक आपका खर्चा होता है 10 से 12 तक रुपे खर्चा करने में आपको 80 किलोमेटर मिल रहा है इसका full charge में आपका speed मिल जाएगा 60 to 65 तक आपका speed मिल जाएगा और low speed में आपका maximum आपका 31 से 35 तक आपका speed मिल जाएगा दोस्तों यह जो हम लोग का showroom है एक दॉमदम कैंटर मेंट सेंटल जेल मौईदान का opposite में है new DB enterprise बोलखे यहाँ पर आपका ampere grips का सारा आपका model मिल जाएगा तो देर मत किजिए आईए discount offer का फाइदा उठाईए झाल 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 जाएगा